दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं the BNY news. मैं विवेकानंद यादव, सत्य का प्रतीक the BNY news. जब तक देश में गद्दारों की संख्या रहेगी तब तक देश में शांति, अमन, चैन कभी नहीं हो सकता। इन दिनों एक बड़ी घटना घटी जिससे मैं आपको वाकिफ कराने जा रहा हूं। डीएसपी देवेंद्र सिंह जो कश्मीर, जम्मू कश्मीर में पदस्थापित हैं, उन्हें संदिग्ध लोगों के साथ गिरफ्तार किया गया। ऐसा कहा जाता है हिजबुल कमांडर वो संदिग्ध थे जो देवेंद्र सिंह के कार में बैठे हुए थे। जब डीआईजी ने कार की तलाशी ली तो कार में हैंड ग्रेनेड और हथियार भी बरामद हुए। देवेंद्र सिंह डीएसपी के कार में बैठा रहना यह देश के सुरक्षा व्यवस्था पर प्रश्न चिन्ह लगाने वाली बात हो जाती है। डीआईजी गोयल ने देवेंद्र सिंह को कश्मीर से जम्मू जाने के दरमियान में गिरफ्तार किया और जब गाड़ी की जांच करी तो जांच में हथियार, हैंड ग्रेनेड सहित हिजबुल के कमांडर आदि गाड़ी में उपस्थित थे। इस वाकया के बाद उस डीएसपी देवेंद्र सिंह को गिरफ्तार किया गया, जबकि देवेंद्र सिंह पर कई गंभीर आरोप पूर्व में भी लगे और देवेंद्र सिंह को वीरता पुरस्कार भी सरकार द्वारा दी गई है। और कहा देवेंद्र सिंह ने कि मेरे गेम को खराब मत करो। तो आखिर क्या गेम था? जिस वक्त पुलवामा में हमला हुआ और उतने सैनिक शहीद हुए तो उस समय भी देवेंद्र सिंह वहीं पदस्थापित थे। तो क्यों नहीं प्रश्न उठे और क्यों नहीं आरोप लगे कि देवेंद्र सिंह कहीं न कहीं किसी न किसी के कहने पर कुछ ऐसे काम कर रहे थे जो संदेहास्पद कार्य था। क्या उनकी मिलीभगत उन संदिग्धों के साथ है? क्या उनकी मिलीभगत सरकार के कुछ ऐसे एजेंसी के साथ है जो कहते कुछ हैं, दिखाते कुछ हैं, करते कुछ हैं? तो कई प्रकार के विवादास्पद बातें देवेंद्र सिंह के बारे में कहा जाता है। देवेंद्र सिंह के बारे में यह भी कहा जाता है कि वो पैसा के लालची थे, नशा के पदार्थ को पकड़ने के बाद वो पैसा लेकर छोड़ देते हैं और नशा के पदार्थ को बेच लेते हैं। कई आरोप लगे। अफजल गुरु ने भी आरोप लगाया था कई आरोप देवेंद्र सिंह पर लगते हैं और ये जम्मू कश्मीर में पदस्थापित रहने वाले अगर वर्दीधारी अगर ईमानदारी से कार्य न करे और वो संदिग्धों को लेकर घूमे और उसे दिल्ली या अन्य जगह भगाने में कामयाब होने के लिए निकले तो अब देश का भला कौन करे? देश में क्या हो रहा है, यह तो सरकार को देखना होगा। अगर वो पकड़े नहीं जाते तो वो संदिग्ध क्या करते, कैसे कहा जा सकता है? वो वक्त रहते पकड़े गए, कुछ पुलिस पदाधिकारी की सूझबूझ के कारण वो पकड़े गए, अन्यथा कुछ से कुछ हो सकता था। और देवेंद्र सिंह से जांच एजेंसी पूछताछ कर रही है। बहुत बड़ा प्रश्न उठ खड़ा हुआ कि आखिर ऐसे पुलिस पदाधिकारी जो भ्रष्ट हैं, जो संदिग्धों को लेकर घूमते हैं, ऐसे पुलिस पदाधिकारी पर कई प्रकार की जांच बैठी और उन्हें उससे रिहा किया गया और कई प्रकार के उस पर आरोप लगे, उससे वो मुक्त हुए और उन्हें वीरता पुरस्कार दिया गया। तो आखिर क्यों? क्या खेल है? कौन खेल खिलवा रहा है इससे? आखिर किसके सर पर ये सब काम हो रहा है? तो यह बहुत बड़ा प्रश्न है जो जनता जानना चाहती है। लेकिन चूंकि सुरक्षा के दृष्टिकोण से ये सारे मामले होते हैं, इसमें विशेष नहीं हम सब कह सकते। यह सरकार के अंदर की बात है, यह तो सरकार को देखना है। जो देवेंद्र सिंह पर आरोप लगा, जो और भी आरोप लगा, मैंने उस बातों को रखा, मैं अपनी तरफ से कोई बात नहीं कहा। लेकिन आरोप प्रत्यारोप का दौर जारी है। देवेंद्र सिंह से पूछताछ जांच एजेंसी कर रही है। आखिर कौन हैं जो देवेंद्र सिंह के सर पर हाथ रखे हुए हैं? कौन हैं जो देवेंद्र सिंह को इतना आगे बढ़ाने में लगे हुए हैं और ये संदिग्धों के साथ पकड़े गए? तो यह प्रश्न है भारत के जनता के बीच। सरकार को जवाब देना है, जांच एजेंसी को जवाब देना है और ऐसे भ्रष्ट पुलिस पदाधिकारी को पुरस्कार दिया जाता है, इसका भी जवाब जनता एक न एक दिन जरूर मांगेगी। तो दोस्तों, मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। साथ ही साथ मेरे फेसबुक पेज को भी लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।